हेलो फ्रेंड्स, आप सब कैसे हो? और मेरे channel cooking with Urmi blog में आप सबका स्वागत है। तो आज मैं बनाने जा रही हूँ मूंगफली की चिक्की। तो मूंगफली की चिक्की बनाने के लिए सबसे पहले हम 200 ग्राम मूंगफली ले लेंगे और इसे हम रोस्ट करेंगे, यानी भून लेंगे। तो चलिए एक कढ़ाई या पैन ले लेते हैं और गैस की फ्लेम को ऑन कर कर ये मूंगफली हम कढ़ाई या पैन में डाल लेंगे और इसे हम रोस्ट करेंगे। रोस्ट हमें लो मीडियम फ्लेम पर ही करना है, नहीं तो क्या होगा, मूंगफली में कलर आ जाएगा, यानी चिपकने लगेगी तो अच्छा कलर नहीं आएगा, इसलिए आप लो मीडियम फ्लेम पर ही भुने। इसका हमें छिलका निकालना है और इसको क्रिस्पी करना है। कुछ ही मिनट लगेगी इसे भुनने में, ज़्यादा भी टाइम नहीं लगेगा। तो इसी तरीके से हम चलाते हुए भून लेंगे और देख सकते हैं मूंगफली का कलर भी चेंज हो गया है और ये भून भी चुका है, यानी रोस्ट भी हो गया है। तो चलिए कैसे आपको चेक करना है, तो क्या करना है, हाथों में एक मूंगफली ले लेना है और हाथों से हल्का क्रश कर लेना है। तो देख सकते हैं इसका छिलका भी उतर गया है और मूंगफली भी टूट गई है, यानी मूंगफली भी हमारी क्रिस्पी हो गई है। तो बस गैस की फ्लेम को बंद कर लेना है और इसे हम एक प्लेट में निकाल लेंगे। और ये देखिए, इसे हम थोड़ा ठंडा होने के लिए रख देंगे। इसके बाद हम हाथों से मैश करते हुए इसका छिलका उतार लेंगे। बहुत ही ईजी प्रोसीजर है ये। तो आप चाहे तो दोनों हाथों से भी निकाल सकते हैं, नहीं तो एक हाथों से ही ऐसे मैश कीजिएगा तो बहुत ही आसानी से इसका छिलका उतर जाता है। तो इसी तरीके से हम हाथों से मैश करते हुए ही सारी मूंगफली का छिलका निकाल लेंगे। फिर हम इसका सारा छिलका निकाल कर साफ़ कर लेंगे। तो देख सकते हैं सारा छिलका निकल चुका है। तो चलिए इसे साफ़ कर लेते हैं। तो अगर साफ़ करने के बाद भी एक आध लगे कि एक आध मूंगफली में छिलका बचा हुआ है तो आप उसे अलग से हाथों से मैश करते हुए उसका भी छिलका निकाल लें और मूंगफली को बिल्कुल साफ़ कर लें और मूंगफली को दो भागों में कर लें, क्योंकि चिक्की बनाने के लिए हमको दो भाग वाली ही यानी मूंगफली चाहिए, हाफ वाली मूंगफली चाहिए। तो बस मूंगफली तैयार है। तो सबसे पहले एक पॉलीथीन ले लेंगे, प्लास्टिक ले लेंगे, आप चाहे तो एक प्लेट भी ले ले, ले सकते हैं और इसमें हम घी लगा लेंगे, घी या तेल कुछ भी आप लगा लें। इस तरीके से मैं पॉलीथीन ले रही हूँ तो इसके ऊपर लगा रही हूँ। अगर आप प्लेट ले रहे हैं तो प्लेट के ऊपर घी या तेल लगा लें। इससे क्या होगा, जब हम मूंगफली इसमें डालेंगे चिक्की बनाने के लिए तो वो बिल्कुल भी नहीं चिपकेगी। तो एक पैन ले लेंगे फिर से और इसी में हम गुड़ डाल लेंगे। जितना हमने मूंगफली ली थी उतना ही गुड़ डालना है, यानी 200 ग्राम मूंगफली ली है तो 200 ग्राम गुड़ डालना है। बराबर क्वांटिटी में डालेंगे तो ज़्यादा अच्छा और टेस्टी बनकर तैयार होगी। तो बस लो फ्लेम पर ही हम इसे मेल्ट होने के लिए रख देंगे। जैसे ही थोड़ी मेल्ट हो जाएगी तब आप लो मीडियम कर सकते हैं, नहीं तो क्या होगा, गुड़ बहुत ही जल्दी जलने लगेगी क्योंकि इसमें पानी बिल्कुल भी हमने नहीं डाली है। और कुछ मिनट बाद इसे चलाते हुए पका लेंगे और इसे बीच बीच में चेक कर लेंगे। तो थोड़ा सा ठंडा पानी में हम ये एक दो बूंद डाल लेंगे और चेक करेंगे। तो हमें बिल्कुल टूटना चाहिए, ऐसा चाहिए। तो अभी देख सकते हैं इससे तार निकल रही है, तो हमें ऐसा नहीं चाहिए। तो इसे कुछ मिनट और पका लेंगे और कुछ मिनट पकाने के बाद फिर से हम इसे चेक करेंगे।
तो एक दो बूंद फिर से हम डाल लेते हैं गुड़ और फिर इसे हम ठंडा होने के लिए रख देते हैं। तार वाली हमें चाशनी नहीं चाहिए, क्रिस्पी चाहिए जो कि टूट जाए। तो इसी तरीके से हमें चेक कर लेना है। ये देखिए, बिल्कुल टूट रही है। तो बस हमें ऐसे ही चाहिए, यानी चिक्की बनाने के लिए परफेक्ट है। गुड़ हमारी पक चुकी है। तो बस गैस की फ्लेम को हमें कर देना है बंद। इसे एक बार चला लेते हैं, नहीं तो गुड़ जलने लगती है। तो फिर हम इसमें गैस फ्लेम को बंद कर कर ये जो मूंगफली हमने साफ़ करी थी वो डाल लेंगे और इसे अच्छी तरीके से मिक्स कर लेने, लेना है। इससे ज़्यादा हमें नहीं पकाना है। ऑलरेडी गुड़ हमारी पक चुकी है, बस इसे अच्छी तरीके से मिक्स कर लेना है और गर्मा गर्म हम प्लेट या पॉलीथीन में निकाल लेंगे। तो देख सकते हैं मूंगफली और गुड़ हमारी अच्छी तरीके से मिक्स हो गई है और ज़्यादा टाइम नहीं लगाना है, गर्मा गर्म इसे निकालना है, नहीं तो क्या होगा, सख्त हो जाएगी और परेशानी हो जाएगी। तो इसलिए आप इसे गर्मा गर्म ही प्लेट या पॉलीथीन में, प्लास्टिक में निकाल लें, क्योंकि जैसे ही ये ठंडी होती जाएगी ये थिक होते जाएगी, यानी जमने लगेगी। तो इसलिए आप बिल्कुल भी देर ना करें और इसे हमें फैला लेना है। तो पॉलीथीन हमारी लंबी लंबी है तो इसे हम लंबी लंबी ही फैलाएंगे और इसे हम स्क्वायर शेप देंगे। तो चलिए चकोर इसका शेप दे देते हैं। तो बस एक पॉलीथीन ऊपर से हम इसे ही पलट लेंगे। बहुत लंबी थी तो मैंने इसे ही पलट ली, आप चाहे तो अलग से भी एक पॉलीथीन लगा सकते हैं। बस उसमें घी लगा लें और फिर हम इसे बेल लेंगे। तो इससे क्या होगा, बेलन भी हमारा नहीं चिपकेगा और बड़ी आसानी से इसको जैसा शेप देना चाहेंगे उस हिसाब से हम इसे फैला सकते हैं। बिल्कुल भी दिक्कत नहीं होगी इसे फैलाने में। ये तो बहुत ही ज़्यादा चिपकती है ये बेलन में। तो बस इसी तरीके से हमको फैला लेना है। आपको जितना पतला चिक्की बनाना है उतना पतला फैला सकते हैं। तो ये देखिए कितनी अच्छी तरीके से बड़ी आसानी से ये फैल गई है चकोर साइज में। तो बस ऐसे ही हमें फैला लेना है और कुछ मिनट के लिए यानी पंद्रह से बीस मिनट के लिए इसे सेट होने के लिए रख देंगे। पंद्रह से बीस मिनट बाद हम इसका पॉलीथीन हटा लेंगे ऊपर का और फिर हम इसको शेप देंगे। आप स्क्वायर शेप में काटना चाहते हैं स्क्वायर शेप में काटें और ट्रायंगल शेप में काटना चाहते हैं ट्रायंगल या बर्फी का शेप जो होता है उस हिसाब से काट सकते हैं। आपको जैसा शेप पसंद है, गोल गोल काटना चाहते हैं गोल गोल भी काट सकते हैं। तो मैं स्क्वायर ही काटूंगी। तो इस तरीके से फटाफट काट लें क्योंकि ज़्यादा ठंडा हो जाएगा और सेट हो जाएगा तो ये बिल्कुल भी नहीं कटेगी, ठोस हो जाएगी। इसलिए आपको पहले ही इसे काट लेना है पंद्रह से बीस मिनट बाद बाद यानी जैसे थोड़ी सी सेट हो जाएगी इसके बाद आपको काट लेना है। नहीं तो जब ये पूरा ठंडा हो जाएगा तो ये बिल्कुल भी नहीं कटेगी और बहुत परेशानी होगी काटने में। तो इस बात का भी आप ख़ास ध्यान रखें। तो बहुत ही आसान है बनाना, बस छोटी-छोटी बातों का ध्यान रखना पड़ता है, जैसे कि गुड़ किस कंसिस्टेंसी का हमें चाहिए, तो ये बात ध्यान रखना पड़ता है। तो ये देख सकते हैं स्क्वायर शेप में मैंने काट ली है। इस तरीके से काटने के बाद हम एक से दो घंटा के लिए इसे ठंडा होने के लिए रख देंगे रूम टेम्परेचर पर और फिर आप इस तरीके से निकाल कर एक प्लेट में सजा लें और देख सकते हैं कितना ठोस और क्रिस्पी बनकर तैयार हुई है। बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लगती है और बाज़ार से अच्छी बनकर तैयार होती है। अगर आप सही तरीके से बनाएँगे तो। तो इसी तरीके से बनाइए, खाइए और इन्जॉय कीजिए। अक्सर ये ठंड में बनाया जाता है और मकर संक्रांति स्पेशल ये बनाया जाता है। तो आप भी बनाइए, खाइए और इन्जॉय कीजिए और अपनी फैमिली को भी खिलाइए। अगर ये मेरी वीडियो अच्छी लगी हो तो मेरे चैनल को लाइक, सब्सक्राइब और शेयर ज़रूर करें और इसी तरह मेरे वीडियो पर बने रहे।